tarapith एक ऐसी जगह है जहां पे आज भी तांत्रिक अपना साधना पूरी करने के लिए यहां पे आते हैं। ऐसे माना जाता है कि गुवाहाटी में स्थित कामाख्या देवी मंदिर के बाद यही एक जगह है जहां पे तांत्रिक आज भी आते हैं। ऐसे माना जाता है कि माता आदिशक्ति की यहाँ पे थर्ड आई यानी कि तृतीय नेत्र गिरा था, जो कि यहाँ पे माता आदिशक्ति की काली रूप में पूजे जाते हैं। यह जगह रामपुर हाट यानी westbengal का एक छोटा सा शहर है जहाँ से आठ किलोमीटर दूरी पर अवस्थित है। तो आप जैसे ही यहाँ पे पहुँच जाएंगे, यहाँ से आपको ऑटो टोटो सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे अगर ट्रेन में जाते हैं तो आपको कोलकाता से जाना होगा, नहीं तो बर्धमान से आप जा सकते हैं। अगर आप वायु मार्ग से जाना चाहते हैं तो आपको कोलकाता दे के फिर वहाँ से दो सौ किलोमीटर ट्रेन या बाय रोड आपको जाना होगा। ये मंदिर westbengal के सबसे अधिक लोकप्रिय मंदिर है। यह जगह का इतनी महात्म्यता है जिसके कारण यहाँ पे रोज़ लाखों लोग आते हैं माता जी का दर्शन करने के लिए। तो आइए दोस्तों, इस भव्य मंदिर का दर्शन हमारे साथ कीजिए।
हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। तो आज हम घूमने चलेंगे tarapith taradevi का मंदिर, जो कि westbengal में है, कि रामपुर हाट से सात से आठ किलोमीटर दूरी में अवस्थित है। तो कैसे आना है, क्या करना है, ये सब जानने के लिए पूरा वीडियो देखिए। तो हम लोग तो पहुंच गए, एक रूम भी ले लिए। तो यहाँ पे रूम बहुत सस्ता में और बहुत अच्छा मिलता है। तीन सौ चार सौ से आप लोग को रूम मिल जाएगा अगर नॉन एसी ले रहे हैं। अगर एसी ले रहे हैं तो आठ सौ, नौ सौ, बारह सौ, पंद्रह सौ ऐसे है ऑफ सीजन में। और एक चीज़ ध्यान रखिए, अगर आप लोग सैटरडे में आ रहे हैं तो यहाँ पे सैटरडे में बहुत भीड़ रहता है। और मंदिर कब खुलता है, क्या होता है, क्या नहीं, तो चलिए हमारे साथ घूमने, फिर बताते हैं आप लोग को। बाय।
आप ये जो आगे देख रहे हैं ना, वो है आ, माँ taradevi का गेट है। और इधर आपको बहुत सारा होटल्स वगैरह मिल जाएगा। आप कहीं भी ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, आसपास ही बहुत सारा होटल मिलेगा। यहाँ से आपको सिर्फ तीन सौ से चार सौ मीटर लगेगा, हाँ, तो आप आराम से जा सकते हैं। अगर खाने की बात करें तो यहाँ पे थाली सिस्टम में खाना मिलता है। आपको सत्तर रुपये में भात, दाल, दो सब्जी, भुजिया और पापड़ मिल जाती है। कहीं भी आप खाइए, खाना आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, हम लोग पहुंच गए हैं, ये मेन गेट है। तो यहाँ से हम लोग जा रहे हैं, अभी तीन सौ से चार सौ मीटर है। तो चलिए आप लोग भी हमारे साथ चलिए।
और एक गे, गेट है उधर भी, तो आप उधर भी जा सकते हैं, इस साइड भी जा सकते हैं। यहाँ से चार सौ मीटर ये मेन गेट है।
ये मेन गेट है।
जैसे ही आप मेन गेट पे एंट्री करेंगे तो आपको वहाँ पे बहुत सारा दुकान देखने को मिलेगा, जो कि आपको खाने पीने से लेकर लाइफस्टाइल और पूजा पाठ सामग्री का हर दुकान आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा। बहुत सारा पीतल का मूर्ति आपको देखने को मिलेगा। माता जी का कितना सुंदर मूर्तियाँ हैं, आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे ले सकते हैं पूजा पाठ। ये मेन गेट है और यहाँ पे आपको जूते रखने के लिए मिलेगा, आ, तो आप यहाँ पे जूता रख सकते हैं। और यहाँ से ये जो छोटा मार्केट है, यहाँ से आप पूजा पाठ के लिए कुछ भी आ, फूल वगैरह ले सकते हैं। और माता जी को ज़्यादातर पद्म फूल पसंद है तो आप वो ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर मंदिर दर्शन की बात करेंगे तो यहाँ पे रोज़ सुबह चार बजे मंदिर खुल जाती है और रात को साढ़े दस ग्यारह बजे तक भी ये खुला रहता है, जब तक सारे श्रद्धालुओं दर्शन नहीं कर लेते हैं। मंदिर को आप किसी भी टाइम में जाइए, आपको भीड़ देखने को ही मिलेगा और लाइन में लगना ही पड़ेगा। यहाँ पे स्पेशल लाइन की तो व्यवस्था है, लेकिन हम लोग वो नहीं लिए थे, तो हम जो भी धूप दीप लाए थे यहाँ पे अर्पण करके हम भी लाइन में लग गए थे। तो चलिए हमारे साथ लाइन में लग जाइए। तो दोस्तों अभी हम पहुंच गए हैं मंदिर पे और ये जैसे आप देख पा रहे होंगे ये जनरल लाइन है, अभी थोड़ा खाली है, आपको मैं आगे भी दिखा रहा हूँ, थोड़ा बहुत लाइन है, ज़्यादा नहीं है। अगर आप सुबह का टाइम में आते हैं तो आपको बहुत लंबा लाइन में लगना पड़ेगा, लेकिन अभी शाम का टाइम मतलब दो तीन बजा है तो थोड़ा कम टाइम में आपको दर्शन मिल जाएगा। तो हम अभी लाइन में लग चुके हैं और रिक्शा भी ले ली है, कुछ कदम का फूल
एक ही फूल ली, और कुछ नहीं। आ, तो फ्रेंड्स क्या मैं बोलना चाहती हूँ, यहाँ पे भी ऐसे जनरल लाइन और पैसा देने वाला लाइन है। तो अगर आप तीन सौ पाँच सौ हज़ार ऐसे तीन है, तीन टाइप का तो देते हैं तो एक घंटा में दर्शन हो जाएगा आप लोगों का और पूरा अंदर लेके जाएंगे वो लोग।
दे देते हैं।
लेकिन अगर आप लोग जनरल लाइन में फ्री लाइन में जा रहे हैं, हम लोग जनरल लाइन में जा रहे हैं तो दो से तीन घंटा लगता है अभी दोपहर में। लेकिन अगर आप लोग सुबह आ रहे हैं तो पाँच से छः घंटा भी लग, लग जाता है।
फ्रेंड्स अभी तक हम लाइन में हैं, तो पता नहीं और दो घंटा लगेगा शायद, बहुत ही ज़्यादा भीड़ है। सैटरडे और बोलबम भी चल रहा है तो बहुत भीड़ है। तो देखते हैं, हमको बताते हैं आपको कितना टाइम लगा हम लोग को दर्शन के लिए। तो आप लोग देख पा रहे हैं अंकल जी के पास भोग है, तो ये लोग क्या करते हैं, यहाँ से ही आप लोग को पुजारी सेट हो जाता है, तो थोड़ा सा पैसा लेते हैं और फिर ये, ये लोग वहाँ पे अंदर में मंदिर में पूजा कर लेते हैं। तो अगर आप लोग भी वैसे चाहते हैं तो आप लोग को बाहर में मिल जाएगा, तो आप लोग भी वैसे कर सकते हैं। तो देखते रहिए।
जो भी माता जी का पूजा देना चाहते हैं, ऐसे स्पेशल पूजा करते हैं, तो आप भी यहाँ पे पूजा कर सकते हैं। यहाँ पे प्रसाद आपको कभी भी मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे भक्त जो आते हैं वो पूजा करते हैं और प्रसाद के रूप में सबको बांट देते हैं। तो दोस्त अभी हम पूरा दो घंटा लाइन लगने के बाद अभी हम पहुंच गए हैं माता देवी के गर्भगृह के पास। ये माता जी का गर्भगृह का मंदिर है, आप देख पा रहे होंगे काफ़ी भीड़ है। अभी हम लाइन में लगे थे और ये जो है ये स्पेशल लाइन है और अभी हम जनरल लाइन से आ रहे हैं। जय तारा।
हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग का दर्शन हो गया, बहुत अच्छे से दर्शन हुआ, बहुत मतलब आपको सुकून मिलेगा यहाँ पे आके, बहुत रियल है। तो बहुत अच्छा लगा हम लोग को। दो से तीन घंटा में हम लोग का दर्शन हो गया। अगर आप लोग दोपहर में आ रहे हैं तो स्पेशल लाइन का मुझे लगता है ज़रूरत नहीं है, तो आप लोग आराम से आइए नॉर्मल लाइन में और अच्छे से दर्शन कीजिए। पहले माता जी का पाँव का दर्शन होगा, जहाँ पे कि आप लोग अगर कुछ भी फूल लेके आ रहे हैं तो पाँव में डालिए, उसके बाद अंदर जाने के बाद मंदिर में आप दर्शन कीजिए। देखिए हम लोग के पास माँ, माँ का बहुत सारा सिंदूर ये सब लगा है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे स्पेशल लाइन और नॉर्मल लाइन सब मिलते हैं और ये गर्भगृह जाने के लिए रास्ता है। यहाँ पे पहला आप लोग को मैं जैसे बोली पाँव का दर्शन होगा, वहाँ पे आप लोग फूल दीजिए, उसके बाद माता जी का दर्शन होगा। अंदर मोबाइल लेने के लिए अलाउ नहीं था, तो इसलिए माँ का पास हम लोग मोबाइल नहीं लेके गए थे, लेकिन यहाँ पे तो नहीं दिखा पाऊंगी क्योंकि बहुत भीड़ है। तो लेकिन ये मंदिर है, मेन मंदिर। तो देखिए ये गर्भगृह का है। तो फ्रेंड्स अभी माँ का दर्शन के बाद हम लोग जा रहे हैं शिव जी का दर्शन के लिए। तो देखिए ये शिव जी का मंदिर है, तो आइए चलते हैं।
देख पा रहे होगे ये है भगवान शिव का मंदिर है। और उधर आपको मैं दिखाया था पहले, वो है माता जी का मेन गर्भगृह का मंदिर है। और इस साइड आप देखेंगे तो यहाँ पे हनुमान जी का मंदिर है और ये विष्णु भगवान का मंदिर है। और वहाँ पे जो है वो बलि दी जाती है।
ये प्लेस है जहाँ पे आप लोग मन्नत के लिए धागा बांध सकते हैं। और ये है तारा घाट।
खाएगा माँ पूरा करेगा बाबा जी।
तो हम लोग का माँ के दर्शन के बाद हम लोग आके पहुँच गए। ये है पंजाबरी आश्रम। तो यहाँ से ही पहले माँ का मतलब उद्भावन हुआ था यहाँ।
तो देखिए रात को ऐसे प्रसाद मिलता है, आ, कोई कोई जो दाता होते हैं वो देते हैं। तो यहाँ पे खीर दिया गया है, खिचड़ी दिया गया है और सब्जी भी दिया
फ्रेंड्स, तारा माँ का दर्शन के बाद आप लोग को वहाँ पे ही टोटो मिल जाएगा, जो कि आप लोग जा सकते हैं साइट सीन के लिए। यहाँ पे सात और प्लेसेस है घूमने के लिए, तो वो सब क्या क्या है उसके लिए पूरा वीडियो देखिए।
है। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग आ गए हैं थोड़ा एक साइड सीन करने के लिए।
नित्यानंद जी का जन्म
तो ये है निताई बाड़ी, निताई बाड़ी बोलते हैं बंगाली में। तो ये यहाँ पे जो कि नित्यानंद जी ने यहाँ पे यही जन्म स्थान है उनका, ठीक है।
जन्म
तो चलिए अंदर चलते हैं, आपको दिखाते हैं क्या है इसके अंदर, कैसे है।
जय निताई फ्रेंड्स। तो ये है नित्यानंद जी का जन्म स्थान। तो आप लोग देख पा रहे हैं कितना सुंदर प्लेस है, लेकिन हम लोग अभी अंदर जा रहे हैं, फिर अंदर से आके हम लोग बताते हैं कैसा है। तो निताई बाड़ी दर्शन के बाद हम लोग आ गए पंच पांडव दर्शन करने के लिए। यहाँ पे बोला जाता है वृंदावन में कृष्णा जी का जो होता है यहाँ पे भी वो सेम चीज़ होता है। उसके बाद हम लोग आ गए निधुवन। ये अभी हम लोग जो निधुवन में है ये सब चीज़ नित्यानंद जी से रिलेटेड है। तो यहाँ पे वो ध्यान करते थे और यहाँ पे कृष्णा जी है बोल रहे हैं। ये मतलब अभी पूरा तो नहीं दिखेगा क्योंकि अंधार हो गया था।
आप ये जो देख रहे हैं ये इस्कॉन मंदिर है। तो पता नहीं अंदर मोबाइल अलाउ है कि नहीं, लेकिन आपको हम आगे से ये व्यू दिखा सकते हैं। बहुत ही अच्छा है, अच्छा लगेगा, शांति मिलेगा। चलिए देखते हैं।
ये है महाप्रभु जगन्नाथ जी का मंदिर है। तो चलिए हम चलते हैं। यहाँ पे भी फोटोग्राफी अलाउ नहीं है, तो हम आगे से ही दिखा देते हैं।
हम लोग आ गए पेट पूजा करने के लिए। तो यहाँ पे होटल का कमी नहीं है, बहुत सारा होटल है और रास्ते में भी रोटी ये सब्जी सब मिलता है। तो आपको जो मन खा सकते हैं आराम से एक्सप्लोर कीजिए, कहीं पे भी मन है खाइए। हम लोग आ गए होटल स्टार में। तो अभी हमारा आ गया तड़का और नूडल्स ऑर्डर किए हैं, तो आने के बाद आप लोग को दिखाता है। बाय।
Thank you friends इतना तक देखने के लिए। तो हमारा चैनल अगर आप लोग को अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ subscribe कर दो, हम लोग को मोटिवेट मिलता है। लाइक भी करो, पूरा वीडियो देखो।